नमस्कार ओम नमस्षिवाय जयमातादी ये कन्या रासी और कन्या लगन यदि आपका है तो उसके लिए रासी फल लेकर के मैं उपस्तित हूँ जो इस महां के अंतक के लिए प्रहावी रहेगा उसके बाद से नई वीडियो लेके आएंगे ये जो ग्रहों के बरतमान गोचर की स्थिती है इसमें आप छे अप्रेल से गुरू यहां आ चुके हैं छटे अस्थान में हैं और सूर्य सुक्र और वुद्र अस्टम अस्थान में गोचर कर रहे हैं जिसमें सूर्य जो है उच्छरासी में हैं सुक्र और वुद्र सत्रासी म मंगल यहां छूट गए हैं और मंगल यहां पर गोचर कर रहे हैं और राहु नवम में है के तू तीसरे भाव में है चंद्रमा आज यहां है और रात में यहां चले आएंगे या कल तक चले आएंगे तो यह धाई दिन वाला जो समय होगा आज के बाद तो छे तीन आठवे मे और गुरु छटने में और चंद्रमा भी बार हमें घर में चले जाएंगे तो यह ग्रहों की जो इस्थिती है न बहुत खराब दिखा रही है और यह जो कुरोना का संक्रमनकाल जो विशेश तोर पेशा में चल रहा है तो कन्या रासी या कन्या लगनवाले जातक इस गोचर स से विशेश सावधान रहेंगे और विशेश बच करके रहेंगे नहीं तो कहीं भी यह रोग भाव सक्री है हास्पिटल भाव भी सक्री है और यह अचानक रोग वाहन एक्सिडेंट दुरगटना आदिका यूग भी यहां से बना हुआ है तो यह अस्टम का सूर जो है जव स्वामी भी है तो हास्पिटल भाव का स्वामी आके यहां पर बैठा हुआ है आपके अचानक दुरगटना वाले भाव में विपरीत राज यूग बनता है ठीक है लेकिन पहले विपरीत परिस्थिति आती है तो विपरीत परिस्थितियों का यह योग बना हुआ है पहुत बोले नात का जो मृतिविंजाय महामंत्र है उसकी सरण में रहें कम से कम तीन माला रोज अवस्य जबते रहेगा वुरू नहीं हो पाता है तो नमद सिवाय करिएगा और दुरगाजी के इस तोत्रों का पाठ कीजिएगा इससे बिसे इसलाब प्राप्त होगा गणपत अथरवत सिर्ष का पाठ कीजिएगा अथवा बिश्डु सहसरनाम का पाठ कीजिएगा ये भी आपके लिए काफी लाब दायक है यह तो सुक्र और बुद्र का रासी से गोचर अच्छा है पर रासी से यह अस्ठम है और लगण से भी अस्ठम है दोनों इस्ठतियों में यह इस लगण की हानी को दरसाते हैं धन आदी के लिए धन मिल जायेगा यहां से। और बुद्ध दोनों यहां देख रहे हैं तो धन की स्थिती है धन अगमन होने के अवसर तो दीख रहे हैं और सणी अपनी यहां सोरासी में हैं इस कारण भी और भी परिशानी के आओ सकती है तो पहले तो धन आएगा बुद्ध और सुक्र धन देंगे और चले आए आए स्वास्थ में भी परिशानी आ सकती है माता के स्वास्थ में भी परिशानी आ सकती है उसको लेकर के हस्पीटल जाना पड़ सकता है भूमी भावन वहां से संबंदित भी अच्छी स्थिती नहीं दीख रही है बेचेंगे तो घाटा आदी भी हो सकता है और इस समय ऐसे कार ये वंगल आपसे करा सकते हैं जिससे बाद में आपको असफलता मिलेगी और उसके करण बाद में पस्तावा होगा कि ऐसे कार्य नो किये होते इसलिए और साउधान जो चंदरवाई इहां राएंगे तो और साउधान क्योंकि तब मन भी बड़ा हो तो असांत रहेगा डमा ड पंदी है और यदि उमर बहुत अधीक है तो पत्नी बिमार भी हो सकते हैं पहले से बिमार चल रही है तो पत्नी की बिमारी और बढ़ सकता है सकता है और मुंख्षबी वी वीवार्वा सकता है वहां जाकर के भीमारी में खुब रोग बुरी पुरीन अरथात खर्चे भी हो सकते हैं रिन भी लेना पर सकता है इस तरह की स्थिति है लाब क्या दिखेगा स्वयंग में जिसे भूमी के लिए भवन के लिए और यह करजा लेना चाहते हैं तो करजा मिल जाए गा गुरु करजा दिलवा देंगे फाइनन्स के कारक हैं छटे भाव में ही हैं तो करजा मिलने के उसर बने रहेंगे विवाह करना चाहते हैं तो विवाह की अच्छी इस्तिति पूरुष जातक और लड़कियों दोनों के लिए कन्यरासी वालों के लिए अभी कोई योग बनता हुआ नहीं दिख रहा ह है गोचर से तो कोई योग नहीं है कि आपका विवाह हो जाए बहुत बिलंब है बाधा है इसलिए पतिक्छाही करने पड़ेगी नौकरी नौकरी ये गुरु दिलवा सकते हैं इसलिए प्रयास करते रहिए और खोब जो है थोड़ा सा परिश्रम करके और नौकरी मिल सकती है निवेश करेंगे लाप्राप्त होगा भागे का साथ भागे का साथ अभी तो विशेश नहीं मिलना है भागे पति यहां है और पीडित हैं अस्त भी चलना है दो तिन दिन दिन उदाय रहेंगे पिरस्त हो जाएंगे तो ये भागे का भी विशेश साथ रहने वाला नही इसलिए भाग के भरोसे नहीं रहना है देव उताओं के भरोसे रहना है अपने और अपने कर्तब्य के भरोसे रहना है इस समय में ब्यापार की स्थिति वही का कि ब्यापार की स्थिति ब्यापार में डाउन फाल इस समय देख रहा है और इसलिए संभल करके निड़े लेंगे तो अच्छा रहेगा भाईवानों से इस सिती जो है इस समय भी बहुत अच्छी नहीं रहने वाली है खटपट हो सकता है जगड़ा हो सकता है बड़े भाईवानों से मनमुटा हो सकता है धन संग्रा तो इतने सारे खर्चे हैं तो धन संग्रा कैसे होंगे फिर भी कोशिस रह आपकी रहेगी कि धन संग्रा हो जाएगा पर करने में सफलता नहीं मिलेगी थोड़ी बहुत कहीं से आएगा तब तक खर्चा बना रहेगा इसलिए खर्च अधिक है संग्रा की इस्थिती कम जोड़ है अब यहां पर सरवाष्टक बर्ग में बहुत अधिक अंक मिले हुए हैं तो हो सकता है मंगल रहात कर देंगे यहां सनी को सरवाष्टक बर्ग में बहुत अच्छे अंक मिले हुए हैं तो अच्छा है अब दसाएं किनकी जा रही है अंतर डालेगा उ पून कुंडली में जो ग्रहों की स्थिति है पिर अश्टक वर्ग में क्या पाइंट है उसके अधार से यह गोचर का फल और अधिक बिगड़ भी सकता है और अधिक बन भी सकता है दूसरा यह कन्यारासी और कन्यालगन दोनों है तो इसके लिए बाइद यह कन्यारासी आपक लिए तो मित्वन के लिए लगभक बने इसमाहा भी ठीक रहने वाले कुम्भ के लिए तो बहुत अच्छी रहने वाले नहीं है इसलिए बिशे Kathan दाने की जहुबत है मकर के लिए वी सामान की स्थिती ही चल रही है तो उस तरह से दोनों का ले करके और एवरेज ले लेंगे रासी से और लगन से जो फलाफल आ रहा है उसको इवरेज ले लेंगे और सटिक्ता के लिए दसा अंतर दसा प्रत्यंतर दसा वो देखना आवस्यक है उनका भी फलाफल मिला लेना है और नहीं समझभाते हो तो नंबर दिया है थोड़ी से है परंतु बिलंब इसमें भी रहेगा क्योंकि गुरू की पोजिशन अच्छे नहीं है अपने से दूसरे हैं तो भी क्योंकि बहुत सडवल में कमजोड इस्थि में गुरू और बुद्ध दोनों हैं इसलिए उपाय क्या करिएगा तो उपाय के तोर पे यही रहेगा कि य अच्छी पोजिशन में तब सुक्र के रतनों को धारन कीजिएगा नहीं तो पाय पहले ही बता दिया था उसका पालन कीजिएगा बहुत बहुत धन्यवाद और मस्यवाद चैनल को लाइक करें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें